हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ prawn pulao यानी कि झींगा पुलाव बनाने की रेसिपी लाए हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है इस पुलाव को बनाने का और बहुत ही झटपट बन करके तैयार हो जाती है। तो आप अपने गेस्ट्स को ज़रूर ये बना करके खिलाएँ, उन्हें ये बहुत पसंद आएगी। देखते हैं इसके लिए हमें क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। यहाँ पे हमने लिया है नमक, एज़ पर टेस्ट यूज़ करेंगे हम। दो चम्मच हमने लाल मिर्च यूज़ की है, एक चम्मच हमने हल्दी का पाउडर यूज़ किया है, दो चम्मच हमने गरम मसाला यूज़ किया है, ये होममेड गरम मसाला है। यहाँ पर हमने दो चम्मच कसूरी मेथी के लीव्स यूज़ किए हैं, ये मार्केट में काफ़ी इजीली अवेलेबल है। यहाँ पे हमने खड़े मसालों में यूज़ किया है तेज़ पत्ता एक, तीन हरी इलायची, दो दालचीनी और एक बड़ी इलायची। दो चम्मच हमने यहाँ पे ज़ीरा यूज़ किया है। दो चम्मच यहाँ पर हमने लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर हमने लिया है तीन टमाटर, जिसे हमने मिक्सर में एक पेस्ट बना लिया है और दो प्याज यूज़ किया है, जिसे हमने इस तरह से लंबा कट कर लिया है। यहाँ पर हमने लिया है 500 ग्राम्स प्रॉन्स यानी कि झींगा। हमने बिग साइज़ के प्रॉन्स यूज़ किए हैं। बासमती राइस हमने यूज़ किया है यहाँ पे, ये 850 ग्राम्स बासमती राइस है। अब हमने एक पैन में दो टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल डाल दिया है और उसके गर्म होने पर हम इसमें जो प्याज थे जो हमने दिखाए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे और हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। इसे गोल्डन कलर होने तक हमें इसे फ्राई करना है या लाइट ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई करना है। ये देखिए प्याज अब लाइट ब्राउन कलर के हो चुके हैं। कम हमने इसे मीडियम फ्लेम पर कुक किया है कम पाँच से छः मिनट के लिए और इसका कलर जो है लाइट ब्राउन हो चुका है। अब हमने प्याज को निकाल दिया है उसी ऑयल में। अब हम सारे जो खड़े मसाले हमने दिखाए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे एक से दो मिनट तक हम फ्राई करेंगे। अब हम इसमें प्रॉन्स ऐड कर देंगे। प्रॉन्स ऐड करके हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है।
अब हम देखेंगे प्रॉन्स ने अपना पानी छोड़ दिया है इसमें। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और बाकी के मसाले भी हम इसमें ऐड कर देंगे, पाउडर जो हमने दिखाए थे, हल्दी, लाल मिर्च, गरम मसाला, नमक भी ऐड कर देंगे एज़ पर टेस्ट, क्योंकि हम इसमें चावल भी डालेंगे इसलिए हमने नमक की क्वांटिटी ज़्यादा रखी है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। हमने कसूरी मेथी भी इसमें ऐड कर दी है और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें टमाटर जो हमने पीस कर रखे थे, प्यूरी जो हमने बना कर रखा था, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हमने जो प्याज तल करके रखे थे उसका आधा क्वांटिटी हम इसमें अभी ऐड कर देंगे और आधा क्वांटिटी प्याज का हम ऊपर गार्निश करने के लिए छोड़ देंगे अपने पुलाव पर। तो हमने आधी प्याज जो हमने फ्राई करके रखी थी उसे हमने इसमें ऐड कर दी है। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पाँच से छः मिनट तक कुक करेंगे ताकि हमारा जो ये सारे स्पाइसेस जो मसाले हैं वो अच्छी तरह से रोस्ट हो जाएं। ये देखिए हमारा प्रॉन्स और मसाले अच्छे तरह से रोस्ट हो रहे हैं और पानी बिल्कुल इसका खुश्क हो चुका है, बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है इसमें। आप देख सकते हैं कि ऑयल इसमें ऊपर आने लगा है। अब हमने फ्लेम को लो कर दिया है और हम इसमें वॉश की हुई बासमती राइस ऐड कर देंगे। अब हम इसमें वन हाफ लीटर हम इसमें वाटर भी ऐड करेंगे। वाटर ऐड कर दिया है हमने इसमें और हमने लिड लगा ली है और हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। अब पाँच मिनट बाद हम इस पर फ्राइड की हुई जो अनियंस बच गई थी उसे हम इस पर इसके ऊपर गार्निश कर लेंगे। इस तरह से हमने गार्निश कर लिया है और हम इसे लिड लगाकर कुक करेंगे छः से सात मिनट। अब छः से सात मिनट बाद देखिए हमारा वाटर जो है राइस का वो अच्छे से आ, आ, कम हो चुका है और राइस अच्छे से कुक हो गया है। अब हम इसका फ्लेम स्विच ऑफ कर देंगे और हमारा prawn pulao जो है वो बन कर के रेडी है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे।
देखिए, हमने इसे सर्व कर लिया है सर्विंग डिश में। आप चाहें तो इसे रायता, चटनी, सैलड के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो ये बहुत ही झटपट बन करके तैयार हो जाती है और बहुत टेस्टी होती है। हमारे घर में इसे सब बहुत पसंद करते हैं। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।